Hello students, so आज की क्लास में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं class 9th NCERT Maths का question number 4। और इसके पहले की क्लास में बेटा हम लोगों ने सॉल्व किया था question number first, second and third. जिन बच्चों ने ना देखा हो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से उन सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं question number 4 को। जिन्होंने डेफिनेटली प्रीवियस वीडियो देखा होगा उनको आज का क्वेश्चन काफ़ी ईजी लगेगा। सो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक्सप्रेस 0.9999 यानी टिल इन्फिनाइट, यानी कि ये क्या है, एक नॉन टर्मिनेटिंग वैल्यू है। नॉन टर्मिनेटिंग वैल्यू क्या होता है आपको ऑलरेडी मैंने बताया हुआ है, और साथ साथ ये कैसे रिकरिंग वैल्यू भी है। रिकरिंग क्या होती है, जो रिपीटेड वैल्यू होगी उसे रिकरिंग बोलती हैं। In the form of P by Q, यानी कि इसे हमें रेशनल नंबर के फॉर्म में क्या करना है बेटा, पी बाई फॉर्म में, पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है। आगे क्या कह रहा है ये, are you surprised by your answer, discuss why the answer make sense with your teacher and classmates. तो देखिए आंसर क्या आएगा, क्या आएगा और आंसर से आप क्यों सरप्राइज होंगे उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये स्टार्ट करते हैं सोल्यूशन इसका सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। सो देखिए सबसे पहले मैंने आपको बताया था जब कभी भी बेटा अगर आपको ऐसी कोई वैल्यू मिल जाए जैसे पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखना हो तो जो वैल्यू दी रहेगी, दी होगी उसको आप एक्स के रूप में क्या कर लेंगे, एज्यूम कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने क्या कर लिया है, एक्स के फॉर्म में इसे एज्यूम कर लिया कि let x is equal to 0.999 और इसे हमने क्या बना लिया, इक्वेशन नंबर ए बना लिया है। अब देखिए मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में, प्रीवियस, अ, क्लास में बताया हुआ था कि आपको ध्यान क्या देना है कि देखिए आप कौन सी वैल्यू है जो रिपीट हो रही है। यहाँ पे आप देखिए एक ही डिजिट 9 है जो बार बार क्या हो रही है बेटा, यहाँ पे रिपीट हो रही है। तो मैंने आपको ट्रिक क्या बताया हुआ था, जितनी भी डिजिट रिपीट हो रही हो उसमें एक बढ़ा करके उतने उसके सबसे मिनिमम डिजिट से क्या करते हैं आप, अ, वैल्यू से दोनों साइड में मल्टीप्लाई करते हैं। यानी कि यहाँ पे 1 डिजिट, अ, रिपीट हो रही है, यानी कि अब हम 2 डिजिट की सबसे छोटी से छोटी संख्या लेंगे। सो 2 डिजिट की स्मॉलेस्ट नंबर क्या होती है, that is 10। यानी कि दोनों साइड में हमने क्या करना है, 10 से मल्टीप्लाई करना है। 10 से मल्टीप्लाई क्यों करें, जिससे कि एक वैल्यू 9 क्या हो जाए, 0 के पहले आ जाए। तो आइए हम क्या करते हैं, लिख लेते हैं। So we need to multiply by 10 on both side. और देखिए इस समय मिलेगा क्या। सो अब हमें यहाँ पे देखिए मिल जाएगा एक्स में जो हमने मल्टीप्लाई किया, अ, 10 से, तो it will become 10x। और जब हम 0.999 में हम बेटा मल्टीप्लाई करेंगे 10 से, तो एक 9 जो डेसिमल की उधर वो कहाँ जाएगा, डेसिमल के पहले आ जाएगा, यानी कि जो वैल्यू है वो बन जाएगी 9.9999 टिल इन्फिनाइट। अब देखिए हमने क्या करना है, अब जैसा मैंने आपको पहले बताया हुआ था कि अब हम दोनों इक्वेशन को ले लेंगे, इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इक्वेशन नंबर सेकंड। यानी कि हमने क्या किया है, जो पहले हमने एज्यूम किया तो उसे हमने इक्वेशन नंबर ए माना हुआ है, फिर हमने दोनों साइड में 10 से मल्टीप्लाई किया। मल्टीप्लाई करने के बाद हम क्या करेंगे, जो नया इक्वेशन आएगा उसे हम इक्वेशन नंबर बी मान लेंगे। ये मैं प्रोसेस फास्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि प्रीवियस वीडियो में इन सभी स्टेप्स को मैं बता चुका हूँ। जो नए लोग हैं, नए बच्चे हैं, आप बेटा प्रीवियस वीडियो देखिए जिससे कि आपको ये और ईजिली समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया है, एक हमारा जो कॉन्सेप्ट बना हुआ तो उसमें हम क्या करेंगे, अब इक्वेशन बी को इक्वेशन ए से क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो हमने यहाँ पे देखिए इक्वेशन बी को लिख लिया है। अब आइए हम लिख लेते हैं इक्वेशन ए को भी। तो हमने यहाँ पे देख लिया, लिख लिया इक्वेशन ए को भी। इन दोनों को हमें क्या करना है, आपस में माइनस करना है, तो माइनस का सिंबल लगा देते हैं। अब देखिए यहाँ पे बेटा टेन एक्स में से एक एक्स आप माइनस करेंगे तो सिंपली आप सभी को पता है you all are going to get nine x. तो आइए नाइन एक्स को यहाँ पे हम लिख लेते हैं। तो हमने नाइन एक्स को लिख लिया है। अब देखिए अगर इस पार्ट की बात करें, इस पार्ट में आप देखेंगे डेसिमल के बाद 999 जो रिपीट हो रहा है वो नीचे की वैल्यू में भी जीरो के बाद 999 रिपीट हो रहा है, यानी कि ये पूरा पूरा एक दूसरे से क्या हो जाएगा, माइनस होकर के जीरो आएगा। बट अगर आप डेसिमल के पहले जाएंगे देखें तो वहाँ पे 9 में से आप जीरो को माइनस करेंगे तो उस सिचुएशन में आपको क्या मिल जाएगा, 9, यानी कि इस पूरे इक्वेशन जो आप सॉल्व करेंगे तो आपको nine x is equal to nine मिलने वाला है। अब देखिए इसके पहले हम क्या, अब क्या क्या करते हैं इसके बाद, इसके बाद हम ये जो इक्वेशन हमें मिला हुआ है इस इक्वेशन को हम x के टर्म में लिखेंगे। तो जब हम x के टर्म में लिखेंगे तो सिंपली हम क्या करेंगे, 9 को अपॉन में ले आएंगे 9 के, तो इसको हम कुछ ऐसे लिख सकेंगे। अब जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए, अब नाइन अपॉन नाइन है, नाइन से नाइन को हम कट कर देंगे, नाइन से नाइन जब कट होगा तो सिंपली आपको वन बाई वन यानी कि x की वैल्यू आपको वन मिल जाएगी। अब देखिए यहीं पे आपसे जो क्वेश्चन यहाँ पे देखिए ऊपर पूछा हुआ था कि जब आपको आंसर मिल रहा है तो आप सरप्राइज कहाँ पे हो रहे हैं, क्या आप भी सरप्राइज हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। देखिए आपने स्टार्टिंग में बेटा x की वैल्यू क्या एज्यूम किया हुआ था, zero point nine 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 till end, यानी कि आप ध्यान दें zero point nine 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 अगर आप एंड में जाता जाए उसे आप इंक्रीज करेंगे, राउंड ऑफ करेंगे तो वैल्यू आपको मिलेगी 1.0। खैर बात यहाँ पे सरप्राइज होने की क्या है कि आपने स्टार्टिंग में जो वैल्यू माना हुआ था वो 0.99 करके था, बट यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ गई है, 1 आ गई है। तो यही एक ऐसा यहाँ पे सिनेरियो दिख रहा है जो आपके लिए सरप्राइजिंग है। बट हाँ यहाँ पे आप ये कह सकते हैं कि सरप्राइज होने की बात इसलिए नहीं है क्योंकि देखिए जो ये x की वैल्यू स्टार्टिंग में दी गई थी और जो x की वैल्यू अब आपकी आई हुई है, एक्चुअल में इन दोनों के बीच में जो अंतर है वो ना के बराबर, जो कि नेग्लिजिबल है। तो इसीलिए हम x की वैल्यू क्या मान लेते हैं, n assume कर लेते हैं, n मान लेते हैं। तो देखिए इसको हम कुछ कैसे लिखते लिखेंगे अपने नोट्स के लिए कि therefore on converting this one upon one हमें मिल रहा है which is in the form of p by q। तो p by q के फॉर्म में तो आपने देखिए लिख दिया है, लेकिन सरप्राइजिंग क्या है उसे आप कैसे लिखेंगे। So as at a glance we are surprised at our answer. पहले भी स्टार्टिंग बिल्कुल सरप्राइज हो जाते हैं कि यहाँ पे देखिए x की वैल्यू स्टार्टिंग क्या थी, 0.99 थी, बट जब हमने सॉल्व किया तो हमें क्या मिल गया, 1 मिल गया। बट इन दोनों के बीच जो गैप है वो क्या है, बिल्कुल ना के बराबर है, लेजिबल है, इसलिए हम कह सकते हैं क्या ये दोनों एक्चुअल में क्या है, इक्वल है, दोनों बराबर हैं। सो I hope बेटा आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आइए अब लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव और उसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। So question number five is here in front of us. So look, what is the question number five is saying that what can the maximum number of digits be in recurring block of digit in the decimal expansion of 1 upon 17? Perform the division and check your answer. So basically देखिए यहाँ पे आपको करना क्या है, आपसे डिवीजन पूछा कि आप वन बाई सेवनटीन को जब क्या करेंगे, आप जब डिवाइड करेंगे तो आपको जब डेसिमल एक्सपेंशन मिलेगा तो आपको कैसा डेसिमल एक्सपेंशन मिलना है। पहला तो आपको ये देखना है भाई कि वो टर्मिनेटिंग होगा या नॉन टर्मिनेटिंग होगा। फिर सेकंड टाइम आपको देखना है कि वो रिकरिंग है कि नॉन रिकरिंग है। तो आइए देखिए हम सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं बेसिकली। सो, वैसे है ये काफ़ी इजी क्वेश्चन, बस जैसा आप बेसिकली डिवाइड किया करते हैं डिवीजन आपको बेटा करना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसका जो रिकरिंग नंबर है हमें वो पता करना पड़ेगा इसे रिकरिंग ब्लॉक में कितने डिजिट्स आते हैं। तो आइए बस स्टार्ट करते हैं कि लॉन्ग डिवीजन को पाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कैसे इसे डिवाइड करना पड़ेगा। तो बेसिकली मैंने क्या किया है कि क्वेश्चन को मैंने यहाँ पे लिख लिया है ऑलरेडी, जिससे कि चूंकि ये जो डिवीजन काफ़ी बड़ा लंबी होने वाला है, जिससे कि आप लोगों को डाउट ना हो, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसका जो क्वेश्चन इसको आप लोग अच्छे से लिख लें। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको इनिशियली हमें क्या करना है, जो अभी तक हम लोग रूल फॉलो करते आए हैं कि जो डिवाइजर है वो डिवाइडेंड से छोटा है। इस सिचुएशन में हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम जीरो टाइम्स टेबल काउंट करते हैं। तो जब हम सेवनटीन जीरो करेंगे, सेवनटीन जीरो आपको क्या मिलेगा बेटा, आपको मिल जाएगा जीरो मिलेगा। तो हमने यहाँ पे सेवनटीन जीरो से जीरो कर लिया है और हमने देखिए यहाँ पे डिविजर को क्वेश्चन में जीरो लिख दिया है। सो जब आप वन में से जीरो माइनस करेंगे सिंपली आपको क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा। बट ये ट्रिक देखिए आप, मैंने टेन लिखा हुआ है, आप लोग सरप्राइज नहीं हुए कि ये ट्रिक मैं बार बार फॉलो कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे देखिए वन में से जब आप जीरो माइनस करेंगे तो आएगा वन, बट मैंने टेन क्यों कर दिया है, because देखिए जीरो के बाद हमने अप्लाई किया है यहाँ पे डेसिमल, और जब डेसिमल अप्लाई होता है तो एक जीरो ऑटोमेटिकली लग जाया करता है। सो यहाँ पे टेन हो गया है। अब देखिए यहाँ पे अभी भी देखिए सिचुएशन वही बनी हुई है कि जो टेन आई है नई वैल्यू वो अभी भी क्या है सेवनटीन से छोटी है, यानी कि हमें क्या करना पड़ेगा, फिर से सेवनटीन की टेबल जीरो टाइम्स ही काउंट करनी होगी। और सीधी सी बात जब हम जीरो टाइम्स टेबल को काउंट काउंट करेंगे तो फिर से हमें क्या मिलेगा, सेवनटीन जीरो जीरो ही मिलेगा। तो आइए सेवनटीन जीरो जीरो यहाँ पे हम लिख देते हैं और क्या कर लेते हैं, माइनस कर लेते हैं। अब देखिए जब टेन में से टेन माइनस करेंगे तो फिर से हमें टेन मिलेगा, बट चूंकि डेसिमल लगा हुआ है तो अब ये वैल्यू क्या हो जानी बेटा, अब ये वैल्यू हो जाएगी आपकी हंड्रेड, यानी कि अब इसको हम क्लिक कर देंगे हंड्रेड। अब देखिए यहाँ पे ये वैल्यू बड़ी हो गई, यानी कि अब आप सेवनटीन की फर्दर टेबल काउंट कर सकते हैं। तो चलिए अब सेवनटीन टेबल बेसिकली यहाँ पे हम कितनी बार पढ़ेंगे, फाइव टाइम्स हमें ये टेबल पढ़नी पड़ेगी। सो सत्रह बार सेवनटीन टाइम्स जब when we will count the table then we will get eighty five. और अब हम क्या करेंगे, एटी फाइव से इसको जो हम माइनस करेंगे हमें मिलने वाला है फिफ्टीन, और फिफ्टीन को हम नीचे लिखेंगे बट डेसिमल लगा हुआ है तो सीधी सी बात वही लॉ हमें बेटा फॉलो करना है कि जीरो अप्लाई कर देना है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे आगे चलेंगे। अब हमें टेबल ऐसा काउंट करने की वैल्यू 150 से ज़्यादा ना हो, चूँकि 17 नाइन जब टेबल जब काउंट करेंगे तो वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, चूँकि 17 नाइन जब करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, 150 मिल, 53 मिल जाएगा। इसलिए आप टेबल को कितनी बारी काउंट करेंगे बच्चे, 8 टाइम्स काउंट करेंगे। और जब हम 8 टाइम्स हम ऊपर लिख देंगे और 8 टाइम्स काउंट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पे 136। और सिंपली वही लॉ फॉलो करें, 136 को हम माइनस करेंगे। देखिए यहाँ पे जब हम 136 को माइनस करेंगे तो सिंपली हमें यहाँ पे क्या मिलने वाला है, 14 मिलने वाला है। चूंकि डेसिमल लगा हुआ है बेटा, तो देखिए हमने यहाँ पे क्या अप्लाई कर दिया है, 40 अप्लाई कर दिया है। अब देखिए फिर से आप ध्यान ध्यान दीजिए, 8 टाइम्स टेबल पढ़ा था तो हमें 136 मिला था। अगर हम 9 टाइम्स पढ़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 153 मिलेगा। It means that हमें जो टेबल काउंट करना है फिर से कितनी बारी ही काउंट करना है, फिर से 8 टाइम्स काउंट करना है। और जब 8 टाइम्स टेबल काउंट करेंगे तो हमें फिर से क्या मिल जाएगा, फिर से हमें 136 मिलेगा। तो आइए 136 को हम यहाँ पे लिख लेते हैं। 136 को हमने यहाँ पे लिख लिया है। और अब 130 में से 136 को बेटा हम माइनस करेंगे, सिंपली हमें 4 मिलेगा और 4 में एक जीरो में ऐड कर देंगे, चूंकि डेसिमल लगा हुआ है तो वो वैल्यू बन जानी है 40। अब 40 बन जाएगी तो अब आइए हम लोग काउंट करते हैं फिर से टेबल। अब आपकी टेबल बेटा काउंट होगी 2 टाइम्स, क्योंकि 34 आना चाहिए। 2 टाइम्स में ज़्यादा 3 टाइम करेंगे तो वो वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी। सो यहाँ पे 2 टाइम्स हम टेबल को कंटिन्यू करेंगे, काउंट करेंगे। सो हमें यहाँ पे मिल जाना है 34, सत्रह दूनी चौंतीस यानी सेवनटीन टू जा थर्टी फोर। फाइन। अब 40 में से 34 को माइनस करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी 6, बट डेसिमल की वजह से वैल्यू बन जानी है 60। तो हमने यहाँ पे क्या कर लिया बेटा, 60 लिख लिया है। और अब देखिए टेबल को इस बारे में काउंट करना पड़ेगा 3 टाइम्स। 3 टाइम्स काउंट करेंगे तो हमें नई वैल्यू मिल जाएगी यहाँ पे 51, और 51 को हमने यहाँ पे लिख दिया है। अब एज it is हम जैसा अभी तक करते आए हैं माइनस करेंगे, 60 में से आप 51 माइनस करेंगे बेटा आपको मिलेगा 9, बट डेसिमल की वजह से अब ये क्या बन जाएगा, 90 बन जाएगा। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा, यहाँ तक कभी आपको कोई डाउट नहीं होगा। अब देखिए अब 17 टेबल आपको ऐसा पढ़ना है कि 90 से वैल्यू ज़्यादा ना हो। It means that बेटा अब आपको वैल्यू जो काउंट करना पड़ेगा वो 5 टाइम्स काउंट करना पड़ेगा और आपको यहाँ पे क्या मिल जाना है, 85 मिल जाएगा। यानी ये काम आपको कब तक करना है, आपको तब तक करना है जब तक कि आपको रिमाइंडर क्या नहीं मिल जाता, 1 नहीं मिल जाता है बेटा, ठीक है। क्यों, जब 1 मिल जाएगा इसका मतलब वहां से आगे फिर क्या होगा, वो वैल्यू रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगी, या फिर आपको जब तक 0 ना मिल जाए, यानी कि आपको या तो 0 का वेट करिए या फिर रिमाइंडर 1 का वेट करिए। तो चलिए हम आगे कंटिन्यू करते हैं जब तक हमें 0 या 1 नहीं मिल जाता है। तो सिंपली जब 90 में से 85 हम माइनस करेंगे बेटा तो हमें फिर से क्या मिल गया, देखिए 50 मिल गया है। और जब यहाँ पे 50 मिल गया तो चलिए फिर से टेबल हम कितनी टाइम्स काउंट करेंगे, 2 टाइम्स काउंट करेंगे तो हमें मिल गया 34। अब जो 34 मिल गया है तो देखिए 50 में से जब हम 34 को माइनस करेंगे हमें यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी बेटा क्या, 160। अच्छा देखिए वैल्यू जो 16 मिलेगी बट डेसिमल की वजह से वो क्या बन जाएगा, 160 बन जाएगा।
अब फिर से देखिए हम उसी सिनेरियो में पहुंच गए हैं। अब टेबल को ऐसा काउंट करिए कि 160 से ज़्यादा ना हो। It means that it it means that this time you can count table till 9, क्योंकि जब 9 टाइम्स काउंट करेंगे बेटा तो आपकी टेबल कितनी पहुंचेगी, 153। सो 153 देखिए यहाँ पे आ चुका है, बहुत ही लंबी टेबल लग रहा है ये जाएगा। सो देखिए यहाँ पे हमने कर लिया 163, 53 हो गया है। अब यहाँ पे देखिए रिमाइंडर जब आप सॉरी जब आप माइनस करेंगे तो आपको मिलेगा 7, यानी कि वैल्यू आपकी बन जानी 70, तो हमने यहाँ पे 70 लिख लिया है। और फिर से देखिए हम काउंट कर लेते हैं तो इस बार हमें टेबल पढ़ना पड़ेगा 4 टाइम्स। सो 4 टाइम्स जब पढ़ेंगे तो ये वैल्यू 68 मिल जाएगा। और सिंपली से जब हम बेटा माइनस करेंगे तो हमें मिलने वाला है 2, यानी कि बन जाएगा वो 20। तो 20 को यहाँ पे लिख लेते हैं। अब जब 20 आ गया है यानी कि वैल्यू को आप टेबल आप कितनी टाइम्स पढ़ेंगे, 1 टाइम्स पढ़ेंगे, क्योंकि 17 वन जा 17, 17 टू आपका क्या हो जाएगा, ये वैल्यू एक्सीड कर जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। सो 17 वन जा 17, तो जब 17 किया तो अब यहाँ पे हमें वैल्यू मिलेगी 3 और वो बन जाएगा 30, चूंकि डेसिमल लगा हुआ है। और अब आपको फिर से टेबल काउंट करना पड़ेगा 1 टाइम्स ही, चूंकि 2 टाइम्स करने में आपकी वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी। सो 1 टाइम में बेटा आपको फिर से 17 देखिए यहाँ पे मिल जाएगा। अब यहाँ पे जब हम माइनस करेंगे तो we are going to get 30, 30 हमें मिलेगी वैल्यू, यानी कि 30 में हम 0 लगा देंगे बन जाएगा बेटा वो 130। तो 130 को आइए यहाँ पे हम लिख लेते हैं, तो हमें यहाँ पे वैल्यू मिल गई 130, यानी कि अब इसको हमें काउंट करना पड़ेगा 7 टाइम्स। 7 टाइम्स अगर हम काउंट करेंगे तो वैल्यू हमें मिल जाएगी 119। और जब 119 को हम माइनस करेंगे तो हमें वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगी बेटा 11, और 11 में 1 0 लगा देंगे तो वैल्यू बन जाएगी यहाँ पे 110। यानी कि अब हमें टेबल काउंट करना है 6 टाइम। 6 टाइम जब टेबल काउंट करेंगे तो वैल्यू हमें मिलेगी 102। अभी देखिए रिमाइंडर यहाँ 1 या 0 आने का नाम नहीं ले रहा है, तो आप बस चलते जाइए चलते जाइए। सो अब देखिए यहाँ पे हमें मिल जाएगा 8, यानी कि देखिए 110 में से आप 1 2 माइनस करेंगे बेटा तो आपको 8 मिलेगा। 8 में आप 0 लगा देंगे तो वो वैल्यू बन जाएगी 80। और जब आप 80 बन गया है तो अब आप टेबल काउंट करेंगे 4 टाइम्स, देखते हैं कहाँ तक ये पहुंचता है भाई। सो देखिए हाँ यहाँ पे ये वैल्यू आ गई अब 68। अब 68 में से अब आप फिर से देखिए माइनस कर दीजिए, चूंकि हमने 4 टाइम्स यहाँ पे देखिए टेबल काउंट किया हुआ है, तो यहाँ पे अब आपको मिल जाना बेटा 12, यानी कि 120 अब आपकी वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पे टेबल आपका काउंट होगा बेटा ये 7 टाइम्स, सो 7 टाइम्स वाह। देखिए अब एंड पे 120 में से 119, यानी कि हमें रिमाइंडर बेटा मिल गया है अब 1। यानी कि अब देखिए जैसे में 0 तो नहीं मिला, यानी कि ये जो वैल्यू है नॉन टर्मिनेटिंग है, ठीक है। अगर 0 रिमाइंडर मिल जाता तो ये वैल्यू टर्मिनेटिंग हो जाती। साथ ही साथ एक चीज़ और बोलेंगे कि ये कैसी है, रिकरिंग है कि नॉन रिकरिंग है। तो चलिए यहाँ पे अब चूंकि यहाँ पे देखिए एक प्रॉपर ब्लॉक 1 में फिर से मिल गया, यानी कि फिर से कहानी यहीं से स्टार्ट हो जाएगी, आप करेंगे तो यानी कि जो वैल्यू देखिए हमें पूरी टोटल मिली वैल्यू बेटा हमें क्या मिल जाएगी, ये मिल जाएगी। तो यानी कुल कितने डिवीजन इसमें आएंगे, आइए इसे हम लोग काउंट करते हैं। तो काउंट करने पे ये लगभग आपकी बेटा वैल्यू बन जाएगी six seven. So total इसमें देखिए आपकी जो वैल्यूज है बेटा कितनी है, 16। सो टोटल इसमें रिपीटिंग ब्लॉक्स, ये, ये कैसा नंबर बेटा, रेकरिंग है। ये कैसा है, रेकरिंग है, क्योंकि देखिए एक ये प्रॉपर, प्रॉपर ब्लॉक है। इसके बाद आपकी कहानी वही से zero five eight eight two three five two nine four one one seven six four seven, यानी कि अगर आप आगे डिवीजन करेंगे तो फिर से यही नंबर आपको रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि ये जो डेसिमल एक्सपेंशन दिया गया है ये नॉन टर्मिनेटिंग है और रेकरिंग है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। बहुत ईजी था, बस एक लेंदी था, या आपको एक लेंदी प्रोसेस के थ्रू गुजरना था। ये देखिए पूरा मैं कर दे रहा हूँ, आप लोग चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर विजिबल प्रॉपरली है तो। अब इस तरह से देखिए हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इसे देखिए एंड में हम कुछ ऐसे लिख लेते हैं वर्डिंग्स में, जिससे कि हम अपने नोट्स को बाकायदे अच्छे से शो कर पाएँ और दिखा पाएँ। सो देखिए इसको हमने बेटा कुछ ऐसे भी से देखिए हम लिख लेते हैं। So we can observe that while dividing 1 by 17 we get 16 of digit in 16 digit. देखिए हम यहाँ पे मिलते हैं एक्सपेंशन में, और एंड में हमें जो है, अ, रिमाइंडर क्या मिल रहा है, 1 मिल रहा है। तो आगे इसको हम कुछ ऐसे लिख लेते हैं, देयरफॉर वी कंक्लूड दैट कि जब 1/17 को हमने सॉल्व किया so we are getting this, या फिर इसको हम कुछ और आगे ऐसे लिख लेते हैं अपने नोट्स में। So this which is non terminating and recurring decimal. So I hope students आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। सो आज के वीडियो में हमने सॉल्व किया हुआ है दो क्वेश्चन जो कि है five and sorry four and five. अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टू और थ्री क्वेश्चन के बारे में। सो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, यूजफुल लगा होगा। तो आप लोग बेटा अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। अगर आप नए व्यूअर हैं, नए चैनल पे, तो आप, आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे कि आगे से कोई आप मेरी वीडियो मिस ना करें। प्लीज़ साथ साथ आपको एक काम और करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप जोड़ने की कोशिश करिए, जिससे कि आपके फ्रेंड सर्कल में जितने भी लोग हैं सब लोग इसका फायदा उठा सके। धीरे धीरे करके ऐसे मैं सारे टॉपिक्स आप लोगों को प्रोवाइड करता जाऊं। कहीं भी कोई डाउट है, कंफ्यूजन है, तो आप मुझसे डिस्कस करते चले, उसका सोल्यूशन भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। Thank you so much everyone, see you soon with the next video.